हेलो स्टूडेंट्स, आपके अपने चैनल Creating mathematicians में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे conic section का ellipse, जिसमें हम इस तरीके की इक्वेशंस के दिए जाने पर उनकी eccentricity, centre, vertex, focus, latus rectum कैसे निकालेंगे, इनकी शॉर्ट ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा, जिससे ये क्वेश्चंस कुछ ही सेकंड में आप निकाल सकेंगे। अभी तक आप ये क्वेश्चंस ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एक्सेस के लेंदी मेथड से करते थे, जिसमें 8 से 10 मिनट लगते थे, और इन ट्रिक्स से आप ये सभी क्वेश्चंस एक मिनट में ही कर सकेंगे। तो आइए शुरू करते हैं मेथड। देखिए क्या है मेथड स्टूडेंट्स। यहाँ पर इक्वेशन आपको दी गई है x square plus four y square plus two x plus six y plus thirteen equal to zero. इसका हमको eccentricity, उत्केंद्रता, centre, vertex, focus, latus rectum, मतलब ये केंद्र, शीर्ष, नाभि, नाभिलंब, सारी क्वांटिटीज निकालनी है। तो अब स्टूडेंट्स यहाँ पर दो तरीके के ellipse आपने पढ़े हैं। सबसे पहले हम ये डिसाइड कर लेंगे कि ये कौन से टाइप का ellipse है। जैसे कि आपने स्टैंडर्ड इक्वेशन जो पढ़ी है, फिलहाल ये स्टैंडर्ड नहीं है लेकिन उन्हीं से कंपेयर करके इनको करना है। आपने स्टैंडर्ड इक्वेशंस पढ़ी हैं, जैसे एक ellipse आपने पढ़ा है इस तरीके का होता है अलोंग एक्स एक्सेस वाला ये, और एक ellipse आपने इस तरीके का पढ़ा है अलोंग वाई एक्सेस, इस तरीके वाला। अब यहाँ पर हमें सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सा टाइप का ellipse है। तो हम इसमें यहाँ पर सबसे पहले ए स्क्वायर और बी स्क्वायर निकाल लेंगे। ए स्क्वायर देखिए यहाँ पर जो वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट है उसको हम ए स्क्वायर लेंगे, और जो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है उसको हम बी स्क्वायर लेंगे। तो यहाँ पर ए स्क्वायर फोर और बी स्क्वायर वन हो जाएगा। इसमें उल्टा काम करना है स्टूडेंट्स, आप ये ध्यान दीजिएगा कि जो वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट है वो ए स्क्वायर होगा और जो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है वो बी स्क्वायर होगा। ऐसे ही यहाँ पर देखिए ए स्क्वायर जो है यहाँ पर हो जाएगा नाइन और बी स्क्वायर जो है वो ट्वेंटी फाइव होगा, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट। अब हम इसमें ये देखेंगे कि ए बी से बड़ा है कि छोटा है। तो देखिए यहाँ पर इस वाले में ए की वैल्यू टू है और बी की वैल्यू वन आएगी, तो ए ग्रेटर देन बी है। तो अगर ए ग्रेटर देन बी है तो ये इस टाइप का ellipse होगा, और यहाँ पर देखिए ए लेस देन बी है तो हमारा ये अलोंग वाई एक्सिस ये वाला ellipse होगा। तो सबसे पहले जैसे हमने ये रिकॉग्नाइज कर लिया कि ये कौन सा ellipse है, तो अब हम यहाँ पर इसी ellipse A greater than B मानी कि यानी कि इस टाइप का ये ellipse है, हम इस पर वर्किंग करेंगे। तो हम आते हैं सबसे पहले eccentricity. eccentricity ई जो है Root one minus b square upon a square, इससे हम निकाल लेंगे। तो देखिए ये क्या आएगा, e equal to root one minus. अब अगर आपको ये फार्मूला लर्न नहीं है स्टूडेंट्स, कोई बात नहीं, आप करिए क्या बस कि ए स्क्वायर बी स्क्वायर में जो छोटी वैल्यू है वो ऊपर रखिए, जो भी छोटी वैल्यू है ऊपर ए स्क्वायर होगा कि बी स्क्वायर होगा इससे मतलब ना रख के आप जो छोटी वैल्यू है ए स्क्वायर बी स्क्वायर में वो ऊपर रख लीजिए और जो बड़ी वैल्यू है वो नीचे रख लीजिए। तो देखिए यहाँ पर ए स्क्वायर की वैल्यू बड़ी है तो ये हो जाएगा, तो ये इस तरीके से थ्री बाई फोर आ जाएगा रूट का, यानी कि ई की वैल्यू हमारी आ जाएगी रूट थ्री बाई टू। तो ई की वैल्यू आ गई। अब centre के लिए हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स कि हम यहाँ पर जो हमको इक्वेशन दी गई है कोनिक की, ellipse की इक्वेशन है, इसमें जो एक्स स्क्वायर और जो एक्स के टर्म है, देखिए यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर और एक्स का टर्म, इसको हम डिफ्रेंशिएट करके जीरो के इक्वल रख देंगे। तो देखिए एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट किया हमने तो ये आएगा two x plus two x को डिफ्रेंशिएट किया तो ये आएगा टू, और वाई को हम कांस्टेंट ट्रीट करेंगे यहाँ पर। कुल मिला के हमको यहाँ पर एक्स स्क्वायर और टू एक्स यही टर्म देखना है और इसको डिफ्रेंशिएट कर देना है, इक्वल टू जीरो रख देंगे हम। तो इससे हमको देखिए एक्स की वैल्यू मिल जाएगी माइनस वन। अब ऐसे ही हम ये जो वाई स्क्वायर का टर्म है इसको देखिए, ये वाई स्क्वायर वाला टर्म और ये वाई वाला टर्म, इसको हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो फोर रखा रहेगा, वाई स्क्वायर का टू वाई हो जाएगा तो ये एट वाई हो जाएगा, प्लस सिक्सटीन वाई का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये सिक्सटीन आएगा। With respect to y differentiate हमको करना है, इक्वल टू जीरो, इससे हमको y की वैल्यू मिल जाएगी माइनस टू। तो ये जो x और y की वैल्यू आई है इसी से हम centre C लिख देंगे minus one comma minus two. तो आप centre के लिए समझ गए होंगे कि हमको क्या करना है। अब vertex और focus, इसके लिए स्टूडेंट्स आपको इस फॉर्म का vertex क्या है ये आपको मालूम है, एक ये vertex होता है और एक ये vertex होता है। vertex इसका होता है plus minus a comma zero, और focus यहाँ पे और यहाँ पर ये दो focus होते हैं, ये होते हैं plus minus a comma zero. सिर्फ इतनी जानकारी आपको ellipse के बारे में होनी चाहिए, बाकी आपने class 11 12th में ellipse पढ़ा हो या ना पढ़ा हो आप ये सारी क्वांटिटीज निकाल देंगे। अब देखिए तो vertex के लिए हमें करना क्या है, यहाँ पर इसमें आप देख पा रहे होंगे कि दोनों का ऑर्डिनेट सेम है, दो vertex हैं और दो focus हैं, लेकिन उनके ऑर्डिनेट सेम है। देखिए एक ए कॉमा जीरो, एक माइनस ए कॉमा जीरो, तो यानी कि जीरो दोनों में आ रहा है, तो ऑर्डिनेट सेम है। और वही यहाँ पर focus में भी हो रहा है कि ऑर्डिनेट सेम है, दोनों का ऑर्डिनेट जीरो है, जबकि एब्सिसा अलग अलग है। तो हमें यहाँ पर vertex और focus दोनों के लिए करना क्या है यहाँ पर कि जो centre का जो centre का यहाँ पर ऑर्डिनेट है वही हमको ले लेना है, इसमें कुछ भी नहीं करना है। ऐसे ही focus का देखिए ऑर्डिनेट माइनस टू ले लिया। तो जो centre का आया, centre का डिफरेंशिएट करके जीरो के इक्वल लग के आया। अब इसके बाद vertex और focus का जो एब्सिसा है वो यही हो जाएगा, सॉरी ऑर्डिनेट यही हो जाएगा। अब एब्सिसा क्या होगा, तो इसके लिए जो भी यहाँ पर इसका एब्सिसा आया है centre का माइनस वन और ये प्लस माइनस हम ले लेंगे ए, जो भी यहाँ पर plus minus a comma zero है। ऐसे ही यहाँ पर हम ले लेंगे minus one plus minus a e. बस आपको इतना लर्न होना चाहिए। तो जो centre का एब्सिसा है वो प्लस माइनस ए ये vertex हो जाएगा, और जो centre का एब्सिसा है माइनस वन उसी में प्लस माइनस ए ही कर देंगे तो ये एब्सिसा आ जाएंगे, और ऑर्डिनेट centre का, vertex का और focus का सेम रहेगा। तो अब यहाँ पर हम इसको सॉल्व करते हैं। Minus one plus minus a, देखिए यहाँ पर कितना है, ए टू है, ए स्क्वायर फोर है तो ए टू है, और फिर कॉमा माइनस टू। अब इसमें हम एक बार देखिए यहाँ पर माइनस वन प्लस टू लेंगे तो ये वन आएगा, और वन कॉमा ये माइनस टू लिख दिया, एक vertex ये मिल गया, दो vertex होते हैं, माइनस वन माइनस टू तो ये माइनस थ्री आ गया, माइनस थ्री माइनस टू तो ये इस तरीके से देखिए माइनस वन माइनस वन ये माइनस टू तो माइनस टू, तो यहाँ पर ये आ जाएगा हमारा minus three comma minus two. तो इस तरीके से हमको दो vertex मिल जाएंगे। अब हम यहाँ पर focus में आते हैं। Focus के लिए देखिए यहाँ पर minus one plus minus a की वैल्यू रख देते हैं। ए हमारा जो है वो टू है और ई जो आया है रूट थ्री बाई टू ये आया है हमारा, और कॉमा ये माइनस टू। तो देखिए यहाँ पे ये टू कैंसिल हो जाएगा। अब एक बार हमने ले लिया minus one plus root three और कॉमा ये माइनस टू, एक बार focus हमको ये मिल गया। फिर हम लेंगे minus one minus root three, ये इसको ले लिया हमने, और माइनस टू ये ले लिया, यहाँ पे कॉमा नहीं लगेगा स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से हमको ये दूसरा focus मिल जाएगा। स्टूडेंट्स अभी आपको ये करने में थोड़ा सा दिक्कत हो रही होगी, बट इसकी जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये काम बहुत ही जल्दी हो जाएगा, इसमें बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा। अब हम आते हैं latus rectum. Latus rectum का फार्मूला है two b square by a, सिर्फ वैल्यू रख देंगे इसमें, टू बी स्क्वायर देखिए वन है अपॉन ए टू है, तो इस तरीके से ये वन आंसर आ जाएगा। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए इक्वेशन ellipse की ये दी गई है, इसमें भी यही सारी क्वांटिटीज हमको निकालनी है। तो देखिए ए स्क्वायर यहाँ पे पहले ही आप समझ चुके हैं कि ए स्क्वायर जो हम लेंगे वो वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट लेंगे, तो ये ए स्क्वायर नाइन है, और बी स्क्वायर जो लेंगे वो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ए लेस देन बी है तो ये इस टाइप का ellipse होगा। अब हम आते हैं इसकी eccentricity से।
eccentricity ई जो है उत्केंद्रता, इसके लिए फार्मूला हो जाएगा root one minus A square upon B square. जैसे यहाँ पर B square upon A square था, ये ना भी याद हो तो स्टूडेंट्स इसके लिए मैंने आपको ये बताया कि आपको केवल ये करना है कि देखिए इधर वन माइनस ऊपर छोटी वाली वैल्यू रख लेनी है, तो इसमें ऊपर छोटी वाली ये नाइन है अपॉन ट्वेंटी फाइव। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो ये रूट के अंदर माइनस इमेजिनरी आ जाएगा। तो बस आप इतना ध्यान रखिए कि ऊपर छोटी वाली और नीचे बड़ी वाली वैल्यू रखनी है। तो यहाँ पर ये सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव यानी कि ये फोर बाई फाइव ई की वैल्यू आ जाएगी। अब हम आते हैं centre पर। Centre के लिए मैंने बताया कि आप एक्स स्क्वायर और एक्स वाले को डिफ्रेंशिएट कीजिए। देखिए जब हम 25x स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये 50x आ जाएगा, माइनस 150 आ जाएगा, x का वन हो जाएगा इक्वल टू ज़ीरो। इससे हमको x की वैल्यू मिल जाएगी, देखिए यहाँ पर x की वैल्यू आ जाएगी थ्री। अब हम वाई स्क्वायर वाले को डिफ्रेंशिएट करेंगे, इसको नाइन वाई स्क्वायर, तो ये एटीन वाई आ जाएगा माइनस नाइन्टी वाई का वन हो जाएगा, इसको इक्वल टू ज़ीरो रख देंगे तो इससे हमको y की वैल्यू मिल रही है, देखिए नाइन्टी उधर जाएगा तो ये y की वैल्यू फाइव आ जाएगी। तो कुल मिला के इस तरीके से centre थ्री कॉमा फाइव आ जाएगा। अब हम vertex पे आते हैं, तो vertex और focus दोनों का आप देखिए यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर जैसे कि ऑर्डिनेट सेम रहा था, तो अब इसके लिए आपको ये मालूम होना चाहिए कि इसका focus जो है वो देखिए एक सॉरी ये vertex एक ये और एक ये जीरो कॉमा बी होता है और जीरो कॉमा माइनस बी होता है। ऐसे ही दो ये होती हैं focus, ये दोनों ही focus जो होते हैं वो zero comma plus minus B ही होते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि दोनों vertex में एब्सिसा सेम है और ऐसे ही दोनों focus में एब्सिसा सेम है। तो जो centre का एब्सिसा आया है थ्री, वही यहाँ पर vertex और focus का एब्सिसा हो जाएगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर हमको जैसे हमने यहाँ पे देखिए ऑर्डिनेट सेम लिया था, सबका माइनस टू, जो centre का माइनस टू आया तो वही vertex, दोनों vertex का माइनस टू और वही दोनों focus का माइनस टू। यहाँ पर centre का जो एब्सिसा आया है थ्री, वही हमको vertex का एब्सिसा ले लेना है, वही focus का एब्सिसा ले लेना है, केवल ऑर्डिनेट चेंज होगा। ये बात हमें इससे याद रखनी है कि इसमें एब्सिसा सेम है। यहाँ पर देखिए तो अब ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट, जैसा इसमें हमने बताया कि यहाँ पर इसका minus one plus minus A कर देंगे, तो इसमें हम क्या करेंगे, जो भी इसका ऑर्डिनेट होगा फाइव, उसमें हम प्लस माइनस ए की जगह यहाँ पे देखिए बी है तो बी आ जाएगा, और यहाँ पर फाइव जो भी इसका centre का ऑर्डिनेट है उसमें हम प्लस माइनस बी कर देंगे। यहाँ पर ए ए ई होता है तो प्लस माइनस देखिए ए ए ई किया था, यहाँ पर बी हो बी होता है, तो यहाँ पे प्लस माइनस बी और बी किया है। बस इतनी बातें कुछ आपको याद रखनी है, बाकी इस मेथड की प्रैक्टिस करेंगे, कुछ क्वेश्चंस आप लगाएंगे तो बहुत ही जल्दी ये वर्किंग हो जाएगी। अब हम आते हैं इसमें वैल्यू रखते हैं। देखिए three comma five plus minus B की वैल्यू देखिए यहाँ पर फाइव है, तो ये हम फाइव रख देते हैं। तो इस तरीके से हमको यहाँ पर दो vertex मिल जाएंगे, एक थ्री कॉमा देखिए फाइव प्लस फाइव टेन आ जाएगा और दूसरा आएगा three comma five minus five लेंगे जब हम प्लस माइनस दोनों लेना है एक एक करके जीरो आ जाएगा। तो इस तरीके से दो vertex आ जाएंगे। अब हम आते हैं focus पे। आप ये बात समझ चुके होंगे, पहले ही मैं लिख चुका हूं, बस इसमें यहाँ पे अब वैल्यू रखते हैं three comma five plus minus B E. B की वैल्यू देखिए यहाँ पे फाइव है और ई जो है वो फोर बाई फाइव है, तो यहाँ पर अब हम फाइव फाइव कैंसिल कर देंगे, तो इस तरीके से हमारा बच रहा है three comma five plus minus four. अब एक बार हम प्लस का ले लेंगे साइन, एक बार माइनस का, तो three comma five plus four nine हो जाएगा और दूसरा पॉइंट हमको मिलेगा three comma five minus four one हो जाएगा। तो three comma nine five comma four, ये दो जैसे vertex आए थे ऐसे ही ये दो focus आ जाएंगे। तो अब आप vertex और focus समझ चुके होंगे कैसे निकाला जाना है। centre की ही हेल्प से ये दोनों निकलेंगे। उसमें क्या बातें आपको ध्यान रखनी है कि इसका अगर एब्सिसा सेम है तो एब्सिसा तीनों का सेम हो जाएगा। ऑर्डिनेट के लिए हम इसके ऑर्डिनेट में बी ऐड कर देंगे, प्लस माइनस कर देंगे, और focus के ऑर्डिनेट के लिए जो centre का ऑर्डिनेट है उसमें प्लस माइनस बी कर देंगे। जैसे यहाँ पे प्लस माइनस ए और प्लस माइनस ए ही किया गया था। आपको ये बात ध्यान देनी है कि क्या हमको वही फिक्स रख देना है, जैसे इसमें ऑर्डिनेट फिक्स रखा था क्योंकि ऑर्डिनेट सेम था, इसमें एब्सिसा सेम रखा है, फिक्स रखा है क्योंकि एब्सिसा सेम है। सिर्फ इतनी बातें ध्यान देनी है। अब इसके latus rectum पे आते हैं, नाविलंब। तो नाविलंब के लिए फार्मूला है बस सीधे two A square by B equal to two A square देखिए नाइन है अपॉन बी जो है वो फाइव है, तो ये ten by sorry eighteen by five ये हमारा latus rectum आ जाएगा। तो अब आप इन दोनों क्वेश्चन से क्या यहाँ पर मेथड है समझ चुके होंगे, इनको आप लगाइए, अप्लाई करिए। अगर आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो कुछ सेकंडों में ही, बहुत ज़्यादा एक मिनट में ये सारी क्वांटिटीज़ आप निकाल के दिखा सकते हैं। तो अगर आपको स्टूडेंट्स वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके लिए मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहूं।